नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस समय की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, ब्रेकिंग न्यूज़ आपके लिए लेकर आए हैं। एक वीडियो में तमाम बड़ी खबरें आप तक पहुंचाएँगे। आपसे दोस्तों रिक्वेस्ट है, छोटी सी वीडियो में लगातार बने रहिए, जिससे कि कोई भी महत्वपूर्ण खबर आपसे छूटे नहीं। तो दोस्तों, पहली बड़ी खबर की तरफ़ चलते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है, अगर आप लोग भी कांग्रेस नेता राहुल गांधी के समर्थन में हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपना समर्थन भी दर्ज करवाइएगा। दोस्तों, पहली बड़ी खबर बताते चलें। पढ़े लिखे लोगों को वोट देना, अनपढ़ लोगों को वोट अगली बार से मत करना, ये विनती है आपसे। ऐसी विनती करना एक वीडियो में एक टीचर को भारी पड़ गया, खोनी पड़ी है उसे अपनी नौकरी। जी हाँ दोस्तों, अन अकेडमी के टीचर करण सांगवान, जिन्होंने ना किसी का नाम लिया था, ना किसी को गाली दी थी, सिर्फ कहा था कि पढ़े लिखे और समझदार नेताओं को वोट देना, ऐसी अपील करना उन्हें भारी पड़ा है। और अब करण सांगवान को अन अकेडमी ने जॉब से निकाल दिया है। जिसके बाद सोशल मीडिया पर हैशटैग अनइंस्टॉल अनअकैडमी ट्रेंड करने लगा, जिस पर सीएम केजरीवाल ने भी बड़ी प्रतिक्रिया देते हुए ट्वीट किया है। उनका ट्वीट जानते हैं दोस्तों। सीएम केजरीवाल ने ट्वीट करते हुए अपने ट्विटर हैंडल से लिखा, क्या पढ़े लिखे लोगों को वोट देने की अपील करना अपराध है? यदि कोई अनपढ़ है, व्यक्तिगत तौर पर मैं उसका सम्मान करता हूं, लेकिन जनप्रतिनिधि अनपढ़ नहीं हो सकते। ये साइंस और टेक्नोलॉजी का ज़माना है। 21वीं सदी के आधुनिक भारत का निर्माण अनपढ़ जनप्रतिनिधि कभी नहीं कर सकते। ये बड़ा बयान दोस्तों सीएम केजरीवाल का निकल के आया। तो वहीं हंसराज मीना ने ट्वीट करते हुए लिखा कि टीचर करण सांगवान को अनअकैडमी ने नौकरी से निकाल दिया है, क्योंकि उन्होंने अपने स्टूडेंट को क्लास के दौरान कहा था कि अनपढ़ को वोट मत करना। आखिर इस कथन से किसको खतरा है? मोदी जी को। अगर अनअकैडमी और बीजेपी के लोगों को यह खतरा लगता है तो यह खतरा बना रहना चाहिए। इसके साथ ही ज़बरदस्त तरीके से ट्रेंड कर रहा है हैशटैग अनइंस्टॉल अनअकैडमी। दोस्तों ये बड़ी खबर निकल के आई है। एक और खबर जानते हैं। कांग्रेस पार्टी को दोस्तों मिला है नया अध्यक्ष। कांग्रेस पार्टी में कार्यकर्ता मना रहे हैं जश्न। अब होने वाली है बीजेपी की छुट्टी, सत्ता से बाहर होगी बीजेपी। कांग्रेस पार्टी में खुशी की लहर। जी हां दोस्तों, कांग्रेस पार्टी ने संगठन में बड़ा बदलाव किया है। इसी क्रम में दोस्तों अजय राय को उत्तर प्रदेश कांग्रेस का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। दोस्तों आपको बताते चलें, अजय राय को बड़ी जिम्मेदारी दी गई है। अजय राय कांग्रेस के वही नेता हैं जिन्होंने 2014 और 19 के लोकसभा चुनाव में वाराणसी से पीएम मोदी को चुनौती दी थी। उनके खिलाफ चुनाव लड़े थे। हालांकि दोनों बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन इस बार कांग्रेस पार्टी ने उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दी है, क्योंकि वह पूर्वी उत्तर प्रदेश में बड़े कांग्रेस नेताओं में गिने जाते हैं। इस कारण पार्टी ने उन्हें यहां पर बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है। उन्हें उत्तर प्रदेश कांग्रेस का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। यहाँ पर दोस्तों ये बड़ी खबर निकल के आई है। चलिए एक और ब्रेकिंग न्यूज़ आप सभी को बताते चलें। दोस्तों, दिल्ली विधानसभा में देखने को मिला है ज़बरदस्त हंगामा हो गई है। बीजेपी विधायकों की कुटाई उठाकर विधानसभा से बाहर किए गए। दोस्तों, मणिपुर के मुद्दे पर ज़बरदस्त हंगामा दिल्ली विधानसभा में भी देखने को मिला है। यहाँ पर आम आदमी पार्टी मणिपुर के मुद्दे पर चर्चा कर रही थी। इसी बीच बीजेपी के जो गिने चुने विधायक हैं दिल्ली विधानसभा में, वहाँ हंगामा करने लगे। इस पर दोस्तों मार्शल वहाँ पर तैनात थे, उन्होंने कड़ा एक्शन लिया है और उठाकर बीजेपी विधायकों को विधानसभा के बाहर कर दिया। दिल्ली विधानसभा के दो दिवसीय सत्र का दूसरा दिन हंगामेदार रहा। आम आदमी के पार्टी के विधायकों ने मणिपुर पर चर्चा की मांग की तो बीजेपी के गिने चुने विधायक भी खड़े होकर हंगामा करते हुए नारेबाजी करने लगे, जिस पर स्पीकर ने उनको यहाँ पर समझाया, लेकिन वो लोग नहीं माने, हंगामा जारी रहा, जिसके बाद विधानसभा की कार्रवाई सुचारू रूप से चल सके इसके लिए स्पीकर ने कड़ा कदम उठाया और यहाँ पर मार्शल ने जाकर बीजेपी विधायकों को बाहर का रास्ता दिखाया। वहाँ पर तैनात मार्शलों ने बीजेपी विधायकों पर कड़ा एक्शन लिया है। यहाँ पर स्पीकर के आदेश के तहत ये बड़ी खबर निकल के आई दोस्तों। चलिए एक और खबर जानते हैं। छत्तीसगढ़ में लगा है विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी को झटका। कई बड़े नेताओं ने इसके साथ ही पूर्व मंत्रियों ने छोड़ी है बीजेपी, ज्वाइन कर ली है कांग्रेस पार्टी। दोस्तों, राजस्थान में कुछ ऐसा ही घटनाक्रम भी देखने को मिला था। इसके बाद नंबर लगा है छत्तीसगढ़ का, जहां पर बीजेपी को बड़ा झटका लगा है विधानसभा चुनाव से पहले। इसके साथ ही दोस्तों, ग्रामीण इलाकों के कई युवाओं ने थामा है कांग्रेस का दामन। गौरतलब है दोस्तों, छत्तीसगढ़ में आदिवासी समाज के चुनाव में एक बड़ी ही अहम भूमिका रहती है। ऐसे में ये बड़ी खबर निकल के आई है छत्तीसगढ़ से, कांग्रेस पार्टी के लिए अच्छी खबर है। चलिए दोस्तों, एक और खबर की तरफ चलते हैं। महाराष्ट्र की राजनीति एक बार फिर से गर्मा गई है दोस्तों। उठापटक का दौर अब भी जारी है। कांग्रेस नेता ने बड़ा खुलासा कर दिया है। गौरतलब है, अजीत पवार ने पीएम मोदी से दिल्ली में मुलाकात की थी, जिसके बाद कांग्रेस नेता ने बड़ा खुलासा किया है। कांग्रेस नेता ने कहा है कि पीएम ने अजीत पवार से कहा कि अगर आपको महाराष्ट्र का सीएम बनना है तो शरद पवार को एनडीए में लेकर आइए। इसीलिए अजीत पवार तुरंत शरद पवार के पास सीक्रेट मीटिंग करने पहुंचे, जिसका खुलासा शरद पवार ने खुद ही किया था कि वह एनडीए में शामिल नहीं होंगे, अजीत पवार का प्रस्ताव नहीं मानेंगे।
विपक्ष के नेता विजय वडेट्टीवार ने दावा किया कि अजीत पवार को बीजेपी और पीएम मोदी इस शर्त पर लाए थे कि अगर वह महाराष्ट्र के सीएम बनने के अपने सपने को पूरा करना चाहते हैं तो उन्हें अपने चाचा शरद पवार को एनडीए में शामिल कराना होगा। हालाँकि शरद पवार ने स्पष्ट कर दिया था, वह अगली बैठक इंडिया गठबंधन की जो होने वाली है मुंबई में, उसमें शामिल होंगे। बीजेपी के खिलाफ ठोस रणनीति बनाएँगे और चर्चा की जाएगी कि आगे की रणनीति क्या होगी और बीजेपी को कैसे टक्कर दी जाएगी। देख सकते हैं दोस्तों, यही कारण है कि अजीत पवार बार बार शरद पवार से मिल रहे हैं। ये बड़ी खबर निकल के आई, ब्रेकिंग न्यूज इस समय की दोस्तों। एक और खबर जानते हैं। राजस्थान में विधानसभा चुनाव साल के अंत में होने हैं, दो माह का समय शेष है दोस्तों। इसी बीच राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी वालों ने जोड़ तोड़ की राजनीति पहले ही शुरू कर रखी है। तमाम यहाँ पर गुट बनाए जा रहे हैं, गुटबाजी चल रही है बीजेपी के अंदर, जिसको लेकर भाजपा ने दो समितियों की घोषणा की है। ये दो समितियां वे हैं जो प्रदेश चुनाव प्रबंधन समिति और प्रदेश संकल्प पत्र समिति है। दोस्तों, भाजपा की इस घोषणा के साथ ही राजस्थान की राजनीति में चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि इन दोनों समितियों में पूर्व सीएम वसुंधरा राजे का नाम नहीं शामिल है, उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया गया है। ऐसे में हर तरफ यही सवाल उठ रहे हैं कि या पूर्व सीएम वसुंधरा राजे का क्या कदम होगा अगला, क्या वह बीजेपी से बगावत कर देंगी, अलग गुट बनाएंगी, अलग पार्टी में जाएंगी या कांग्रेस पार्टी का साथ देंगी। लेकिन ये तो तय माना जा रहा है कि वह बीजेपी के साथ फिलहाल नहीं रहेंगी। ये बड़ी खबर निकल के आई सूत्रों के मुताबिक दोस्तों, जो आप तक पहुंचाई है। ये दिन भर की बड़ी खबरें थी दोस्तों, मुख्य समाचार थे जो आप तक पहुंचाए हैं। अगर आपने अभी तक दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में भी। आप सभी दोस्तों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।